रिसेंटली रियलमी वालों ने एक स्मार्टफोन लॉन्च किया realme P1 Pro नाम से। रियलमी वालों से मेरा एक सिंपल सवाल है कि भाई कितनी सीरीज बनाओगे?
हमारा मर्जी है।
मतलब इतनी सीरीज बना रखी है, इतने सारे स्मार्टफोन हो गए कि अगर किसी को रियलमी का फोन खरीदना है तो उसके पहले उसको पहले स्टडी करने बैठना पड़ेगा कि भाई कितनी सीरीज है, कितने फोन है, और जब तक वो पूरी स्टडी करके उठेगा ना उसकी आधी जिंदगी खत्म हो गई होगी। तो खैर रियलमी के नए सीरीज का पहला स्मार्टफोन आया realme P1 Pro। अब P stand for पता नहीं क्या है, परफॉर्मेंस है या फिर कुछ और है, वो तो हमें कुछ लेना देना नहीं, हमें तो बस इसको कंपेयर करना है उसके प्राइस सेगमेंट के स्मार्टफोन के साथ। तो ये बीस हजार के अराउंड आया, वहां पर इसका कंपैरिजन बन रहा है poco X6 या फिर iQOO Z9 के साथ। अभी फिलहाल तो Poco X6 के साथ कंपैरिजन करते हैं, अगर आपको iQOO Z9 के साथ भी कंपैरिजन चाहिए तो कमेंट में बता देना, मैं वीडियो बना दूंगा।
Thank you, आपका ये उपकार जिंदगी भर याद रहेगा मुझे।
तो मेरे इस भाषण को यहीं पे खत्म करते हुए हम कंपैरिजन को स्टार्ट करते हैं। शुरू करते हैं थोबड़े से, यानी कि डिस्प्ले से। तो हमें realme P1 Pro में 6.7 इंचेस का FHD plus AMOLED display मिलता है, 120 हर्ट्ज का refresh rate है और 950 निट्स की पीक ब्राइटनेस है। वहीं पर Poco X6 में आपको 6.67 इंचेस का 1.5 के AMOLED display मिलता है, 120 हर्ट्ज का refresh rate है और 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस है। Poco X6 में एडवांटेज ये है कि आपको रिजोल्यूशन बेटर मिल रही है, आपको डिस्प्ले ब्राइट मिल रहा है। वहीं पर realme P1 Pro में आपको रिजोल्यूशन और ब्राइटनेस ज्यादा नहीं मिलती, लेकिन वहां पर आपको कर्व डिस्प्ले मिल रहा है। तो आपको चूज करना है कि दोनों में से आपको क्या पसंद है। उसके बाद अगर हम परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो दोनों में आपको स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर मिलता है। P1 Pro में आपको मिल रहा है snapdragon 6 Gen 1, उसके बाद Poco X6 में आपको snapdragon 7s Gen 2 मिलता है। और दोनों प्रोसेसर को हमने कंपेयर किया है पिछले वीडियो में, चाहे तो आप वो वीडियो देख सकते हो बेटर समझने के लिए। लेकिन यहां पर अगर हम परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो थोड़ा सा बेटर है Poco X6। उसके बाद P1 Pro में आपको LPDDR4X RAM, UFS 3.1 storage मिलती है। वहीं पर Poco X6 में आपको LPDDR4X RAM और UFS 2.2 storage मिलती है। तो थोड़ी सी आपको स्टोरेज स्पीड बेटर मिल रही है P1 Pro में। एंड्रॉइड ओएस की बात करो तो P1 Pro अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है, तो उसमें आपको Android 14 out of the box मिलता है, दो साल के अपडेट मिल जाएंगे। वहीं पर Poco X6 में आपको Android 13 मिलता है, वहां पर भी दो साल के अपडेट मिल जाएंगे। लेकिन अगर उस हिसाब से देखा जाए तो P1 Pro जाएगा Android 16 तक और Poco X6 जाएगा Android 15 तक। तो एक साल का एंड्रॉइड अपडेट आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है P1 Pro में। उसके बाद दोनों में आपको नौ दस फाइव जी बैंड्स मिलते हैं, तो जो कि मेरे हिसाब से दोनों में सही है। उसके बाद कैमरास की बात करते हैं तो P1 Pro में आपको दो कैमरास मिलते हैं। बैक साइड में 50 मेगापिक्सल का मेन, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। मेन कैमरा में आपको सोनी LYT 600 sensor मिलता है, जो कि सोनी की तरफ से एक लेटेस्ट सेंसर है, जो कि हमें बहुत सारे फोन में आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा इस प्राइस सेगमेंट में। उसके बाद OIS मिल जाएगा मेन कैमरा में और 4K 30 FPS में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। वहीं पर अगर हम Poco X6 की बात करते हैं तो वहां पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल रहा है, 64 मेगापिक्सल का मेन है, OIS मिल जाएगा, 4K में रिकॉर्डिंग कर सकते हो, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा वहां पर भी है। अब वैसे तो दोनों फोन का कैमरा मतलब एकदम नेक्स्ट लेवल नहीं कि भाई ऐसा बोले कि ये फोन कैमरा में बहुत सही है, ये नहीं है, दोनों ही मतलब प्राइस के हिसाब से ठीक है। लेकिन ज्यादा डिटेल में जानना चाहते हो तो उनका कैमरा कंपैरिजन वीडियो देख सकते हो। दोनों में से विनर को अगर आपको एकदम बारीकी से पिक करना है। P1 Pro में आपको 5000 mAh की बैटरी 45 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है। वहीं पर Poco X6 में आपको 5000 mAh की बैटरी 67 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है। तो बैकअप में भले ही दोनों सेम हो, लेकिन थोड़ी सी फास्ट चार्जिंग आपको Poco X6 में मिलती है। बाकी दोनों फोन में आपको ड्यूअल स्पीकर मिल जाएंगे, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है और ब्लूटूथ 5.2 मिलता है। वाईफाई 6 मिल जाएगा आपको P1 Pro में और वाईफाई 5 मिलता है Poco X6 में। आईपी रेटिंग भी आपको P1 Pro की बेटर मिलती है IP65, उसमें IP54 है, लेकिन आपको Poco X6 में IR blaster मिलता है। अब इन सारे कंपैरिजन के बाद लास्ट बचती है प्राइस। तो P1 Pro आपको मिल जाएगा eight GB plus one twenty eight GB, उसका वेरिएंट 22,000 का बिना किसी ऑफर के साथ। अगर कार्ड का जुगाड़ लगाते हो तो 20,000 का मिलता है, लेकिन Poco X6 आपको बिना किसी कार्ड ऑफर के 20,000 का मिलता है और वहां पर आपको eight GB plus two fifty six GB variant मिल रहा है। तो अगर दोनों में से किसी एक को विनर पिक कर रहा हूं कि कौन सा बेस्ट है 20,000 के अराउंड, तो P1 Pro एक काफी अच्छा फोन लग रहा है जिसमें आपको कर्व डिस्प्ले मिल रहा है, डिजाइन अच्छा है, कैमरा भी ठीक है, मतलब एक बैलेंस स्मार्टफोन लगता है अगर हम परफॉर्मेंस को साइड में रखें तो। लेकिन वो 22,000 का मिल रहा है, अगर 20,000 के नीचे मिल जाता है तो मेरे हिसाब से सही है, वरना Poco X6 भी काफी अच्छा ऑप्शन है। उसके अलावा iQOO Z9 भी बढ़िया है, उसके बारे में आगे बात करते हैं। तो आशा करता हूं कि इस कंपैरिजन के बाद आपकी थोड़ी बहुत मतलब हेल्प हुई होगी, थोड़ा बहुत डाउट क्लियर हुआ होगा। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।